बहराइच के महासी इलाके में लगातार आदमखोर भेड़िए का आतंक है और लगातार यहाँ कैजुअल्टी हो रही हैं, भेड़िए के जो बच्चे हैं शिकार हो रहे हैं। हम ऐसे ही घर पे हैं जहाँ पे 4 अगस्त को एक 8 साल के किशन को भेड़िए के हमले में उसकी मौत हो गई थी।
क्या आप अभी भी माता पिता बनने का सपना देख रहे हैं? अपोलो फर्टिलिटी के साथ अपने माता पिता बनने का सपना पूरा करें। मुफ्त परामर्श के लिए double nine five three nine seven five six double one पर कॉल करें।
बताया जा रहा है कि वो अपनी मम्मी के साथ लेटा हुआ था, उसके बाद रात में सोते समय उसको भेड़िया खींच ले गया था। हम इसमें किशन के घर पे मौजूद हैं, उनकी माता जी मेरे साथ में हैं। हम इनसे पूछ लेते हैं कि कैसे घटना हुई थी। क्या नाम है आपका?
शीला।
आ, कैसे घटना हुई थी सब ये?
रात में दुई बजे घटना अंदर से थी उठा लेके तक भाग गवा।
दिखाइए कहाँ पे लेटी हुई थी आप लोग,
यहाँ अंदर लेटे रहने।
दिखाइए जरा। ये घर के अंदर लेटी हुई थी आप?
हाँ
अच्छा अच्छा, तो
यह खटिया पर से उठाए ऊपर से यह खटिया पर से उठा ले गया।
तो घर के अंदर लेटी थी, दरवाज़ा नहीं लगा था क्या?
नहीं रहे दरवाज़ा तब बाद में यहाँ लाग है दरवाज़ा।
तो दरवाज़ा किसने लगाया है?
इनका विधायक जी के भाई लगवाइन है।
अच्छा, विधायक जी भाई लगवाए हैं। तो ये किशन की माँ है जिनका कहना है कि दरवाज़ा नहीं था घर में और घर में ही लेटे हुए थे सभी लोग। घटना हो जाने के बाद अब जिला प्रशासन भी जागा है और अब भी बताया जा रहा है कि जो घटनाएं हुई हैं महासी इलाके में, जो भी घटनाएं हुई हैं और भी जो गांव हैं वहां पे विकास विभाग की तरफ से अब दरवाज़ा लगाया जा रहा है। जिन घरों में दरवाज़ा नहीं है, हाई मास्क लाइट लगवाई जा रही हैं, सोलर लाइट लगवाई जा रही हैं। मेरे साथ खंड विकास अधिकारी महासी हैं, उनसे बात कर लेते हैं और जानने की कोशिश करेंगे क्या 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 अब जो डेवलपमेंट हो रहा है। क्या नाम आपका?
हाँ जी, मेरा नाम हेमंत यादव है। मैं खंड विकास अधिकारी महसी हूँ।
हेमंत जी, जो घटनाएं हुई हैं उसके बाद क्या क्या डेवलपमेंट हो रहा है विकास विभाग की तरफ से?
देखिए, जो बहुत सारी दुखद घटनाएं हुई हैं उसको लेकर पूरा प्रशासन चिंतित है और बहुत ही संवेदनशील है। जिलाधिकारी महोदया का और जो हमारे माननीय विधायक जी हैं उनका जो निर्देश है उसके क्रम में ऐसे सभी घर चिन्हित किए जा रहे हैं जो विशेष रूप से गन्ने के खेत के पास हैं और गरीब घर हैं, गरीब लोग हैं जिनके घरों में दरवाजे नहीं हैं। ऐसे सभी घरों को चिन्हित करते हुए लगभग हम लोगों ने तीन सौ घर चिन्हित किए हैं जिनमें हम लोग दरवाजे लगवाने का कार्य कर रहे हैं। लगभग सौ दरवाजे लगाए जा चुके हैं, जैसा कि आपने अभी यहाँ देख, देखा है। सौ दरवाजे लगाए गए हैं। इसके अतिरिक्त प्रकाश के लिए जिलाधिकारी महोदया ने क्रिटिकल गैप का फंड रिलीज किया बीस लाख रुपए का, जिसके तहत चालीस सोलर स्ट्रीट लाइट और दस हाई मास्ट लाइट लगवाई जा रही हैं। और इनके अतिरिक्त ग्राम पंचायतें भी अपने सभी जो विद्युत के जो खंभे हैं उसमें प्रॉपर प्रकाश व्यवस्था के लिए जो एलईडी लाइट्स होती हैं वो लगवाए लगवा रही हैं, जिनमें मरकरी लाइट्स भी हैं जो हाई वॉट की हैं, जिनमें अच्छी रोशनी होती है। तो ये कार्य भी कराया जा रहा है।
घटनाओं के बाद अब विकास विभाग जागा है और लगातार जो ऐसे भेड़िया से जो प्रभावित जो गांव हैं, जो घर हैं, उनको आ, उन घरों में दरवाज़ा लगवाया जा रहा है, उन गांवों को में लाइटें लगवाई जा रही हैं। तो अब जो ये कार्यक्रम है विकास विभाग का आगे बढ़ा है और लोगों को बचाने की कवायद अब तेज हुई है।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।